नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का अपने यूटूब चैनल अस्पाई टूटोरियल में स्वागत करता हूँ उम्मीद करता हूँ आप लोगों की तैयारी बहुत ही अच्छी चल रही होगी पिछले देक्चर में हम लोगोंने नमबर सिस्टम चालू किया था जिसमें हम लोगोंने नमबर, नियूम्रल, इवेन नमबर, ओड नमबर, इंटीजर्स और फ्रेक्शन के बारे में डिस्कस किया था और उसके कुछ क्यूस्टन्स देखे थे तो आईए आज उसी के आगे दूसरा देक्चर जो टाइब साफ नमबर का रिमेनिंग पॉर्सन रह गया था आपका जैसे प्राइम नमबर और कंपोजिट नमबर क्या है उन सब के बारे में आज डिसकस करेंगे तो देखो अगर एप्टिट्यूड में आपको अच्छी कमांड चाहिए तो आप हर कांसेट पे 8-20-30 क्यूस्टन प्रैटिस करिए आप जब हर कांसेट पे इतना क्यूस्टन प्रैटिस करोगे तो आप देखोगे कि आपको कोई भी क्यूस्टन आएगा उस कांसेट से रिलेटेड आप बिटिन 30-40 सेकेंड में उस क्यूस्टन को सॉल्व कर दोगे तो चलिए आज के लेक्चर को सुरू करते हैं उसी के आगे बिना टाइम बेश्ट करते हुए तो चलिए सबसे पहले समझते हैं प्राइम नंबर अब देखो प्राइम नंबर को हिंदी में कहते हैं अभाज संख्या जिसे नाम से ही क्लियर है अभाज जिसका कोई भाज ना किया जा सके तो prime number आपका क्या होता है उसका definition नीचे दिया गया है सबसे पहले वो definition read करते हैं ताकि आपको idea आ जाए फिर इसके कुछ examples आपको दिखाता हूँ तो चलिए prime number होता क्या है a number is greater than one देखो कोई number जो एक से ज़्यादा हो it's called a prime number उसको हम prime number कहते हैं कब कहते हैं उसका rules आगे है if it has exactly two factors कोई भी number एक से ज़्यादा हो और उसके केवाद दो ही factor हो और कौन कौन से factor हो namely one and the number itself कोई भी number अगर एक से ज़्यादा है उसके exactly दो factor हो रहे हैं पहला factor one होगा और दूसरा factor नंबर ही खुद होगी तो ऐसे number को हम बोलेंगे prime number उचलिए इसके example के द्वारा एक-एक समझते हैं अब आप ध्यान से देखिए एक क्या है आपका यहां मैं सबका इनका factor दिख रहा हूँ एक का factor करोगे क्या आएगा एक factor का मतलब गुनन खंड होता है तो यह आपका क्या है प्राइम number है इसी तरह आप 2 का देखिए इसका भी factor करिए कितने factor आ रहा है एक तो one होगा और दूसरा इसका क्या होगा दो होगा दो खुद हो रहा है तो इसको क्या बोलेंगे यह भी आपका prime number है इसी तरह कोई भी number हो आप चेक कर सकते हैं चलिए तीन को चेक करते हैं तीन की कौन कौन से factor होंगे एक तो one होगा और दूसरा होगा तीन factor मतलब एक किस से divide है तीन एक तीन खुद तीन से divide होगा या एक से divide होगा तो ए भी रहा आपका prime number prime का मतलब अभाज देखो मैंने उपर दिख दिया है जो लोग हिंदी में हैं उनको कोई problem ना हो अब देखो जब 4 का हम factor निकालेंगे तो क्या आएगा अब देखो एक से divide है इसके बाद दो से divide है इसके बाद इस चार खुद से divide है अब इसके कितने factor होगे देखो तीन factor होगे और example में अपना यहां कह रहा है कितने होने चाहिए किवल two factor होने चाहिए तो क्या यह आपका prime number हुआ यह prime number नहीं हुआ तो यहां देखता हूँ not prime number आपको idea आ रहा होगा कि हम prime number कैसे निकालते हैं बस कुछ नहीं करना है यह definition को याद रखना है ऐसे ही चलिए 5 को check करते हैं 5 को check करोगे क्या है कि इसका factor 1 and 5 ही होगा तो यह क्या है यह आपका prime है कोई भी number दिया रहे आप उसको easy कर सकते हो अब prime number के कुछ notes हैं उसको मैं यहां आपको एक बार दिख देता हूँ ताकि आपको idea आ जाए जो बहुत बार exam में आप देखोगे कथन और सकता के रूप में पूछ लिए जाते हैं तो पहला note है आपका one के बारे में तो देखो one आपका क्या है one भजे यह आ रहा है one is not a prime number one को हम prime number में consider नहीं करते हैं one is not a prime number इसके बाद दूसरा point है आपका जो दो है two is one जी even and prime number जो दो है वही एक ऐसी number है जो sum भी है और prime भी है इसके अलावा और कोई number नहीं है इसके बाद तीसरा point है कभी-कभी आपसे direct पूछ लिया जाता है कि एक से देके 100 के बेच कितने prime number आएंगे तो इसको आप direct याद रखना है इसके total आते हैं 25 प्राइम नमबर ये कई बार exam में पूछे गए हैं अगर कुछ भी doubt हो तो आप comment करके बोलिए तो I hope आपको prime number का concept clear हो गया होगा इस पर question practice करिएगा देखो exam में कैसे question आते हैं check करने के लिए 100 के अंदर रहा आप उसका factor आसानी से करके check कर दोगे जेकिन अगर number 100 से ज़्यादा हुई तो उसको कैसे check करोगे उसके बारे में हम देखते हैं तो चलिए अपना है how to test number P मानो P कोई एक number दिया है आप कैसे check करोगे को prime number है कि नहीं बहुत बार आप exam में देखो के चाहे UPP हो चाहे SSC हो, railway हो, banking हो किसी भी exam में कई बार आता आपको 4 number दे देगा पूछेगा कौन सा number prime है आपको identify करना है तो उसके कुछ steps मैंने दिखे हैं उसी step के form में आप जाइएगा सबसे पहले हम step एक बार rate कर देते हैं इसके पाद example के द्वारा एक-एक को समझेंगे तो चलिए पहला step क्या है find a whole number K such that K greater than root P देखो यह कह रहा है कि आप कोई एक ऐसा number find out करी है जो इसके square root से जादा हो कोई भी दूसरा step है get all prime number less than or equal to K तो जो यह आपने जिसको K माना है इससे छोटी जितनी भी prime number आते है उससे आप अगला step में कह रहा है divide P with each of this prime number तो K का जो आपने prime number इससे छोटा निक्यादा है हर एक number को हर एक number से P को divide करेंगे अब divide करने के बाद क्या check करेंगे वो step 4 में है if number divides P exactly then P is a prime number otherwise it is not a prime number तो देखो यह कह रहा है कि जब हम K से छोटी जो भी prime number है उससे P को divide करेंगे अगर P exactly divide हो जाता है मतलब reminder 0 आ जाता है तो आपका इसको हम क्या बोलेंगे यह आपका prime number है नहीं तो यह prime number नहीं है अगर divide नहीं होता है तो prime number नहीं है I hope आपको यह समझ में आ गया होगा चलिए इसको example के द्वारा question लेते हैं तो आपको समझ में आ जाए गए steps का अब देखो आपको चेक करना है 191 is prime or not आपको यह बताना है देखो मैं चाहता हूँ आप video को pause करिए और खुझ से इसको solve करने की कोशिस कीजिए steps के द्वारा उसके बाद मैं यहां solutions कर रहा हूँ उसको आप देखिए तो चलिए सबसे पहले step 1 दिखते हैं अब देखो 191 का आपको ऐसा square root देना है जो इसके आजपास हो देखो कोई एक ऐसी number मानना है जब हम P का square root देंगे तो उसके आजपास आए तो देखो जब आप इसको ध्यान से देखो अगर हम 14 का square root करेंगे तो क्या आएगा 196 और 15 का करेंगे तो क्या आएगा यह आपको पता होगा नहीं पता होगा square root तो 8-20 तक आप याद रखिए अगरे लेक्चर में मैं इसके बारे में भी discuss कर दूँगा इसका tricks भी आपको बता दूँगा अभी के लिए इतना समझ दीजिए तो जब 15 का square करेंगे 225 आएगा और आपका 191 किसके बीच आ रहा है किसके nearest है 191 अपना आ रहा है 14 के square के nearest में है तो step 1 में अपना जो 14 है इसको हम ऐसा देंगे देखो यहां कि उससे ज़्यादा आए उससे ज़्यादा छोटा नहीं देना है अब 196 191 से ज़्यादा है तो चलिए जब इसको हम ऐसे करेंगे तो यह अपना आएगा 196 step 1 हो गया step 2 क्या कहता है step 2 आपका कहता है कि जो आपका K है यहां देखो यहां मैं लिक भी देता हूँ A आपका K है और A है आपका P ताकि आपको confusion ना हो आप उस फार्मूले से जो यहां steps है इससे आप जाते रहें देखो एक दो question करोगे आपको एकदम easily लगेगा यह बहुत है complicated चीज है लोग इसको सही से explain नहीं करता लेकिन एक बार आप concept समझ लोगे देखोगे कि इसमें कुछ भी नहीं है अब देखो यह second step है get all prime number raised than or equal to K तो K तक आपको सारे prime number को लिख लेना है मतलब 14 तक तो क्या क्या prime number आएगा एक को तो हम consider करते नहीं है 2 आएगा 3 आएगा हाइप आएगा 7 आएगा इसके बाद क्या आएगा 11 आएगा इसके बाद आएगा 13 उससे छोटे को ही divide करना है अब आपने इसको लिख लिया अब step 3 में चलिए step 3 में जो आपका P है P यहाँ क्या है आपका 196 196 को इस prime number से जो इससे छोटा आपने दिखा है सबसे divide करिए तो जब आप 2 से divide करोगे स्वारे यहाँ 191 है इसको आप जब 191 को जब 191 को आप divide करोगे क्या है 2 से divide है नहीं है यहाँ reminder आएगा है तो 2 से divisible नहीं है इसी तरह जब आप 191 को किससे divide करोगे तीन से तो क्या है divide होगा नहीं होगा यह भी नहीं यहाँ divide हो रहा है इसी तरह जब आप 191 को किसी से भी divide करो 5 से भी नहीं होगा अगले lecture में मैं divisibility rule देके आऊंगा आप एकदम इसी तरह आप 13 से करोगे तो उससे भी नहीं होगा कुछ न कुछ reminder आएगा तो देखो यह जो हमने नमबर दिखा था क्या किसी से divide हुआ नहीं हुआ तो चलिए step 4 रेट करते हैं तो if no number divides P exactly then P is a prime number तो देखो जो यह सारी numbers थी 2, 3, 5, 7 11, 13 यह सारी number 191 को divide नहीं कर पाई तो जब divide नहीं कर पाई तो अपना number क्या है प्राइम number है अगर divide कर देती तो प्राइम number नहीं होती तो यहां हम क्या लिखेंगे 191 यह था आपका step 3 अब यहां step फूर देखो यह मैं आपको समझने के लिए यह से step में लिखा हूँ जब आप थोना 20-25 क्यूस्चन इस पे करोगे तो आपके accuracy एकदम आ जाएगा आप देखते ही तुरंत इसको बताने लगेंगे calculation चालू कर देंगे 191 is a prime number I hope आपको यह समझ में आ गया होगा अगर ना समझ में आया हो वीडियो को रोकिए इस concept को एक बार फिर से समझिए अगर prime number पर question आता है तो इसी type के आते हैं आपको चार number देदेगा चार option वो जगा चारों option में आप find out करिए कौन सा number prime number नहीं है चलिए एक और question इसी पर करते हैं ताकि आपकी clarity और अच्छे से आ जाए अब आपको चेक करना है 187 is prime or not आपको यह बताना है देखो prime का मतलब पता है न अभाज नंबर अभाज नंबर का मतलब जो एक से डिवाइड हो और खुद से हो prime or not तो सबसे पहले आप क्या करोगे step 1 सबसे पहले आप कोई एक ऐसा square root find out करोगे जो इससे ज़्यादा हो तो देखो इससे ज़्यादा क्या आ रहा है आपका 14 का square 196 जो इससे ज़्यादा आ रहा है तो हम k की बैदू यहाँ क्या मान सकते हैं k की बैदू हम 14 मान सकते हैं कि नहीं 14 greater than 187 यहाँ तक आपको कोई problem नहीं होगा अब step 2 step 2 में आपको क्या करना है same होई दिख देना है जब आप same दिखोगे तो क्या आएगा सारे चवदर की नीचे जो भी prime number है दिख दो 2, 3, 5 7, 11 and 13 अब जब यहाँ तक आपने दिख दिख दिया step 3 में आप क्या करोगे step 3 में आप इसको एक एक को इससे डिवाइड करोगे 187 को जब 187 को 2 से डिवाइड करोगे तो क्या है होगा नहीं डिवाइड होगा इसी तरह जब आप 187 को 3 से करोगे तो क्या होगा देखो 3 into 6 18 होगा और जब 3 दूना 6 करोगे तो 1 से सफ़ आ जाएगा यह भी नहीं होगा इसी तरह 5 से करोगे नहीं होगा आपको पता है 5 से तभी होगा जब यह 0 हो या 5 हो 7 से भी नहीं होगा जब 7 से करेंगे तो चेक कर देते हैं 187 divided by 7 जब आप करोगे तो देखो साथ दूना चवदर और चार साथ आपका आएगा साच्छंग बयादिस तो आपका यहां भी रिमांडर आ जा रहा है इससे भी नहीं हो रहा है अब 187 को हम अजेवन से डिवाइड करते हैं जब अजेवन से आप डिवाइड करोगे तो देखो सेसफद आपका क्या आएगा जो रिमांडर आएगा देखो 211 का 211 बचा 7 और 7 इंटू 7 कितना हो गया 77 तो जब 187 को 211 से हम भाग देंगे तो हमारा सेसफद यहां क्या आजाएगा देखो हिंदी में दिख दे रहा हो ताकि आपको प्राबलम ना हो तो जो 6 फ़ल आएगो आपका 0 आ गया अब देखो अपनी condition थी कि अगर इन में से कोई number उसको divide नहीं कर पाई तब ही वो prime होगा नहीं तो prime नहीं होगा अगर कोई divide कर दी तो यहाँ देखो 11 ने इसको divide कर दिया है अब जैसे ही एक ने इसको divide किया बस अपना काम हो गया आप उसने से prime पूछ रहा था तो दिख देंगे 187 is not a prime number I hope आपको समझ में आ गया होगा मैंने दो question करके दिखा दिया आप कैसे check करोगे कुछ नहीं है बस concept को पकण के रखना जो 4 steps हैं और steps को रटने की जरूरत नहीं है आप जादा सजादा question practice करिए अपने आप आपके clarity आ जाएगी चलिए अगला topic देखते हैं अब अगला topic है composite number composite को हिंदी में क्या कहते हैं यहां मैं दिख देता हूँ composite को बोलते हैं भाज composite का मतलब होता है भाज भाज संख्या देखो नाम से clear है ऐसी संख्या है जो भाज हो जाएं चलिए इसका definition read करते हैं numbers greater than one which are not prime are known as composite number देखो यह कह रहा है कि कोई भी number जो एक से ज़्यादा हो और उप प्राइम ना हो अगर प्राइम नहीं है तो उसको हम कौन सा number बोलेंगे उसको हम composite तो सबसे पहले हम क्या लेते हैं 4 अब 4 का आप factor करो तो क्या आएगा 1 into 2 into 4 3 factor आए मतब यह composite नहीं है अस्वारी यह प्राइम नहीं है तो क्या होगा यह आपका composite होगा यह आपका हुआ composite number इसी तरह आप 6 का करोगे 6 का factor करोगे factor आता है आप लोगों का ना उसमें भाग देना है एकदम छोटे से सुरू करना है 1 भी divide करेगा 2 भी divide करेगा 2 तियां इचे 3 भी करेगा और 6 भी करेगा तो देखो 2 से ज़्यादा factor हो गए तो यह भी आपका क्या हो जाएगा composite number तो I hope आपको idea आ गया होगा कि composite और प्राइम को कैसे चेक करते हैं इसी तरह आपका है 8 9 10 12 यह सब जो है वो आपका composite number है आप इसका factor करके देख देने हैं अब इसके कुछ notes हैं उसको भी दिख देता हूँ एक के बारे में हमेशा controversy होती है तो यहाँ देख देता हूँ 1 is अक्सर पूछा जाता है प्राइम है या composite है 1 is neither prime यह आपको याद रखना पनेगा कि जो 1 है 1 is neither prime nor composite तो जो आपका 1 है न तो भाज है और नही अभाज है तो I hope आपको यह समझ में आ गया होगा कि composite नंबर क्या होता है देखो एक्जाम में कैसे आता है आपको 4 नंबर दे देगा बोलेगा composite बताएए या प्राइम बताइए और कुछ नहीं पूछता I hope आपको यह समझ में आ गया होगा अब चलिए अगला टॉपिक सुरू करते हैं factors आप composite नंबर एक बहुत ही important topic है कई बार आपसे पूछा जाता है कि factors आप composite नंबर बताएए इसको क्या बोलते हैं कि total number आप factors जो भी आपकी भाज संख्याएं है उनके कितने factors होंगे उसके बारे में पूछता है तो चलिए इसको example से पहले मैं आपको समझाता हूँ कुछ फिर इसका formula derive करेंगे अभी देखो 8 को हम ले देते हैं 8 आपका क्या है composite number है 8 is a composite number अगर आपको इसका factor देखना है तो आप क्या करोगे factor के लिए आप क्या करोगे इसको देखोगे किससे किससे divide है सबसे पहले आप जब इसमें 2 का भाग दोगे यहां मैं पूरा करके आपको दिखा दे रहा हूँ जब इसमें 2 का भाग दोगे तो क्या जाएगा आपका कितना बार जाएगा 4 बार जाएगा 2 चोक 8 पूरा divide हो जाएगा अब जो 4 आया चार को भी जब 2 से दोगे तो क्या जाएगा दो जाएगा यह भी आपका 4 कट जाएगा फिर जो भाग फल आया है उसको फिर से 2 से भाग दीजिए जब 2 से दोगे जब तक भाग फल एक ना आ जाए तब तक दीजिए कौन-कौन उसको divide कर रही है तो देखो जब 2 से देंगे तो 2 यह भी आपका 0 आ गया तो इसके total कितने factor आये एक तो 2 हुआ जो इसको divide किया फिर 2 हुआ फिर एक 2 हुआ आप factor ऐसे भी निकाल देना 2 into 2 into 2 तो इसके कितने total factor आये है 3 और अगर इसको लिखना है ऐसे 2 के power 3 हम दिख सकते है कि नहीं कोई इसू नहीं है इसी तरह हम एक और example दे रहे हैं 9 को देते हैं देखो यह भाग एकदम छोटा है इसलिए मैं यहां करके दिखा दिया हूँ अभी मैं direct उसको दिखने वागा हूँ जो आपका 9 है वो भी क्या है 9 इसे composite number अब जब 9 आपका composite number है इसका factor करिए इसका जब factor आप करोगे तो इसको हम क्या 3 into 3 दिख सकते हैं कि नहीं और 2 बात 3 है तो हम 3 के घाते 2 जिसको हिंदी में घात बोलते हैं यहां हम इंग्लिस में power बोलते हैं कि 3 के घाते 2 मतब 3 का 2 बार multiply हुआ है तो चलिए अब इसको हम standard format में कैसे लिखेंगे किसके कितने total factor आएंगे उसको देखते हैं तो चलिए मान देते हैं कि कोई composite number दी है अभी हम number को P मान के चल रहे थे वही P1 कोई number है उसका power है lambda 1 into P2 है उसका power है lambda 2 into P3 है आपका उसका power है lambda 3 ऐसे ही आपका total in number तक आपकी number दी गई है जहाँ P1, P2, P3 एसा prime number है इसलिए मैं P के term में दिख रहा हूँ lambda है यहाँ मैं नीचे दिख भी देता हूँ जहाँ आपका P1, P2, P3 ए आपका क्या है एसा prime number है जब भी हम उसका factor करेंगे उसको prime number के फार्म में लाने की कोसिस करेंगे तभी उसको हम निकाल पाएंगे और आपका lambda 1, lambda 2 और यह lambda 3 जो है यह आपका क्या है उसका power है I hope यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा अगर कुछ भी doubt है आप वीडियो को pause करिए एक बार फिर से देखिए देखिए मैं हर topic को इक डिटेल में discuss कर रहा हूँ इसलिए आप लोग patience के साथ पूरा इसको देखिए अगर इस series को पूरा नहीं देखिए और बीच में आप leave कर दोगे तो आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा अगर ऐसा condition आए तो अगर हमसे पूछे की factor आप composite number यहां मैं color change कर रहा हूँ अगर हमसे पूछे की factor आप composite number को आप बताईए factor आप देखो यही concept है अगर इसको आप समझ गए तो सारे question कर लोगे factors आप composite number तो इसको हम कैसे दिखेंगे total कितनी number आप factor होंगे अगर इस condition में दी है तो जो उसका power आया है lambda 1 plus 1 multiply देखो बीच में कुछ नहीं है मतलब multiply है lambda 2 plus 2 lambda आप स्वारी यहां 1 है lambda 2 plus 1 lambda 3 plus 1 जो भी power है उनमें plus 1 करके multiply आपस में कर देना है तो जब इसका हम जो factor आप composite number पूछेगा हम पहले number का factorize करेंगे उस factor को हम composite number में convert करेंगे फिर देखेंगे उसके कितने power आ रहे है फिर हर power में एक add करके उसका multiply कर देंगे यह है इसकी summary चालिए इसको example के द्वारा समझते है अब 18 को चेक करते है आपको दिया एक number 18 पूछ रहा है find total number of factors आपको बताना है कि 18 के कितने total number of factors होंगे तो आप क्या करोगे पहले उस फार्मूले में चलते है सबसे पहले आप 18 का factorize करिए तो 18 को सबसे पहले हम 2 से काटेंगे तो कितना बाद जाएगा 9 फिन 9 में हम 3 का देंगे तो कितना बचेगा 3 फिन 3 में 3 का देंगे तो बचेगा 3 आप यहां सबी देख सकते हैं 2 into 3 2 तियाई 6 और 6 तियाई 18 तो 18 आगया मतलब बराबर है लेकिन यह देखो composite में आ गया 2 भी composite है और 3 भी आपका composite है लेकिन यहां 3 दो बार है तो उसको power के form में दे जाए इसको हम 2 के power 1 into 3 के power 2 देख सकते हैं कि नहीं अब देखो आपका P1 क्या बना P1 आपका बना 2 and P3 आपका बना 3 जब आप इससे compare करोगे और lambda 1, lambda 2 क्या था इसके power थे तो factors जो number आप factors आएंगे जो number आप factors आएंगे उसको आप कैसे करोगे 1 में 1 add कर दो into 2 में 1 add कर दो कितना आएगा 1, 1, 2 हो जाएगा और 3 हो जाएगा total कितना आएगा answer 6 अब 6 कौन कौन होंगे उसको हम यहां देख देते हैं देखो यह छोटा number है इसलिए यहां हम दिखा दे रहे हैं मानों आपसे 3 digit, 4 digit का पूछेगा तो वो सब दिखाना possible नहीं होगा number आप factors कितने है उसके लिए आपको इसी मेंधर से जाना पूरेगा तो चलिए 8 रा का देख जेते हैं कितने total 6 आ रहे हैं कि नहीं एक तो यह 1 से divide होगा इसके बाद किस से होगा 2 से भी होगा थी 3 से भी divide होगा 3 के बाद किस से होगा 6 से होगा फिर 9 से होगा फिर 8 खुट से होगा तो देखो 6 आया कि नहीं 12, 3, 4, 5, 6 total कितना आया 6 factor आया और हम लोग जो फार्मूले से निकाले हैं, concept से, उससे भी अपना 6 ही आया, मतलब जो अपना concept है, वो एकदम सही है, कोई भी question हो, आप उसको apply करिए, सीधा हो निकल के आ जाएगा, चलिए एक और example लेते हैं, फिर मैं आपको कुछ homework दे दूँगा, अगला question है, आपको find the factor, आप composite number, find factor, आप composite number, किसका बताना है, 360 दे देते हैं, तो अब सबसे पहले क्या करोगे, 360 का आप factorize करो, प्राइम नंबर के turn में, तो देखो factorize करें, मैं आपको यहां से बता देता हूँ, जो हम factor के turn में यूज करने वाज़े हैं, सबसे पहले, आप क्या करोगे, ऐसे बना देने का, इसमें सबसे पहले, सबसे छोटी number, कौन इसको divide करेगी, 2 से करेगी, 2 divide करेगी ना तूसका दिखे, 1 क्या येगा, 2 का 2, 2 अगर शोजा और 1 सुनना आजाएगा, फिर 2 से करेंगे, तो क्या येगा, 29V 18 यहां 1 0 आजाएगा, फिर अभी दो से जाएगा तो जब तक दो से जाता रहे आप करते रहे फिर दो से करेंगी क्या आएगा दो चवक आठ और नौ में से आठ गए एक बचा वन और जीरो तो यह बचेगा सुनना मतब पैटादिस आगया अब पैटादिस किससे डिवाइड होगा अब पैटादि फाइब से जब भाग देंगे तो यह भाग फल निकलके आएगा वन यहां सारा भाग फल दिखते आ रहे हैं तो उसको यहां दिख देते हैं टू इन्टू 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 इन्ट आया है दो बार आया है और 5 कितनी बार आया है एक बार आया है अब आपसे total number आप factors पूछ रहा है तो factors करें आप क्या करोगे जो इनके power है prime number के उसमें एक add करिए 3 plus 1 3 plus 1 तो प्लस वन और 5 के power कितना है 1 1 plus 1 ध्यान रखना ये सारा prime ही होना चाहिए जब इसको करेंगे 4 into 3 into 2 जब इसको solve करेंगे तो क्या निकल के आएगा चार त्याए 12 और 12 दूना 24 तो टोटल नमबर आप इसके 24 निकल के आएंगे आप मैंनोजे भी चेक करोगे सेम आने वादा है अब आपके लिए मैं एक homework दे रहा हूं आप उसका हमें answer बताईएगा आपको सबका prime number बताना है कि total number of factors 590, 800, 495 इसका क्या करना है find number of factors आपको इन सबका number of factors बताना है तो उसके ये वही concept लगाना prime number में divide करना और उसके power में जो हो उसमें एक add कर देना तो I hope आपको ये समझ में आ गया होगा अच्छे से concept को revise करिए इस concept पे बहुत बार question आते हैं और इसमें कुछ नहीं है एकदम basic सा है तो चलिए ये आपको समझ में आ गया होगा अब अगला हम topic देखते हैं को प्राइम number का मतलब हिंडी में क्या होता है सह को मतलब सह होता है ना प्राइम को हम क्या लिखे थे अभाज सह अभाज और नमबर का मतलब होता है संख्या यह है इसका हिंडी मतलब अब देखो को प्राइम number हम कहते किसे हैं उसका definition देखते हैं तू नेचुरल नमबर सार को प्राइम इफ देर एचसी एफ एचसी एफ आपका भी LCM है अगले chapter में आएगा इस एफ का मतलब है highest common factor दो अएसी नेचुरल नमबर जिनका HCF एक हो उसको हम को प्राइम नमबर बोलते हैं देखो यह बहुत ही चोटी चीज़े हैं लेकिन बहुत बार एक्जाम में इन सब में क्यूस्चन आया आप प्रिवेस एर उठा के देखोगे तो चलिए कुछ हिसका एक्जामपल के द्वारा देखते हैं आप देखो दो नमबर दिया रहेगा आप देखो दो और तीन को लोग क्या है आपका को प्राइम है तो इनका HCF क्या आएगा HCF मतलब highest common factor जब इनका HCF लोगे तो क्या निकल के आएगा इनका HCF तो आपका 1 ही आने वाला है तो मतलब यह आपका क्या है को प्राइम नमबर है इसी तरह हम अगला नमबर चेक करते हैं फाइप और वन को देखो जब फाइप को हम करेंगे वन इंटू फाइप वन का वन इंटू वन हाइस्ट कामन फैक्टर मतलब जो सबसे ज़्यादा बार डिवाइड क कर रहा हो उसको एस्टीयफ बोलते हैं इसका भी एस्टीयफ क्या आया इसका भी एस्टीयफ वन आया मतलब यह भी प्राइम नमबर है इसी तरह हम सेवन और एट दो नमबर है इनका भी एस्टीयफ क्या आने वाला है इनका भी वन आया तो यह भी अपना प्राइम नमबर ह अब इसका देखो तू और फोर को देखो क्या इनका ये सीएफ हो वन आएगा इनका ये सीएफ तो दो आएगा क्योंकि दो इसको भी डिवाइट करेगा इसको भी डिवाइट करेगा उस नंबर से आपको देख लेना कि क्या इसी कोई नंबर है जो उसको डिवाइट करे तो दो दोनों को कर रही है तो इनका यह C.F. 2 आएगा तो क्या यह प्राइम नंबर है बिल्कुल नहीं है तो अभी आप बिल्कुल टेंसन मत लेना लगुत्तम समापवर्तक और महत्तम समापवर्तक जो होता हो अगले चेप्टर में आएगा इस C.F. का मतलब होता है महत्तम वही आपका सह अभार्च संख्याय होगी और जिसका साठकट में हिंदी में महसप बोलते हैं जिसका महसप एक के अलामा कुछ भी आ रहा है वो को प्राइम नंबर नहीं है इसी तरह और एक लिए देते हैं जैसे आठ और 11 आठ और 11 में देखो एक क्या कोई नंबर है जो इ क्या निकल के आएगा वान्त यह भी ाइस्ट कामन फेक्टर ए तो इन दोनों में ऐसा नंबर कोई ढूंधना है कि जो इन दोनों को divided कर रही हो अगर एक के अलामा कोई जो दोनों नंबर को डिवाइट कर रही हो तो उसको हम को प्राइम के Ce में नहीं डादेंगे अगर वन की अलावा कुछ भी आया तो चलिए एक यहां नोट्स है उसको हम दे देते हैं अगर मान दो कि कोई देखो यह प्रापरेटी है इसको आप अच्छे से समझ देना अगर कोई नेचुरल नंबर एन दिया हुआ है तो किसका किसका पार्ट होता ह है आपका किसका किसका एडिसन ने बहुत बार एक्जाम में क्यूस्ट चनाया है अगर हम प्राइम नंबर और कंपोजिट नंबर जो है आपका इन दोनों को हम आइड कर दें तो ये किसके बराबर आएगा ये आपका आएगा इनके बराबर अगर प्राइम नंबर प्लस कमपोजिट नंबर को आइड कर दें तो ये जो आपका नेचुरल नंबर है उसके बराबर आएगी जैसे प्राइम नंबर क्या होता है 2, 3, 5 ऐसे ही इन्फेनाइट तक जाएगी कंपोजिट नंबर क्या होगा जो आपका भी हमने इसके बारे हम डिसकस किया दो से ज़्यादा फैक्टर हो 4, 6, 8 आप इनका देखोगे 1, 2, 4, 3 हो रहे हैं इसलिए कंपोजिट की कैडिगरी में जा रहा है तो जब इन सब का आप आएड करोगे मानो 6 के अंदर आपको टोटल निचुरल नंबर लिखना है तो क्या हैगा 2, 3, यहाँ से 4, 5, 6 तो निचुरल नंबर के बराबर आजाएगी जब हम इनका आएड करेंगे इस प्रापरिटिस पे कई बार एक्जाम में क्यूस्चन पूछ लिए जाते हैं इसलिए यहाँ मैं इसका डिसकस किया हूँ चलिए अब आगे डिसकस करते हैं तो देखो जो टाइब साफ नंबर्स थे वो आपका यहीं तक था वो टॉपिक खतम हो चुका है अब कुछ इवेन और आड नंबर की प्रापरिटिस रह गई थी जो पिछले रेक्चर में हमने नहीं डिसकस किया था टाइम की कमी के कारण उसको यहां डिसकस कर लेते हैं एक एक करके अगर आप इसको याद रखोगे तो आप देखोगे क्यूस्चर में बहुत आसानी होगी जैसे दो इवेन नंबर है इवेन प्लस इवेन दो सम संख्या का अगर आइड करोगे तो क्या आएगा आपका इवेन ही आएगा इसका आप एक्जामपल के द्वारा भी देख सकते हो जैसे आप देखो दो प्लस चार करोगे तो क्या आएगा छे आएगा तो इवेन प्लस इवेन आपका इवेन ही आ रहा है इसी तरह आप odd plus odd अगर इसको करोगे तो क्या निकल के आएगा even निकल के आएगा मतब दो बिसम संख्याओं का योग हमेशा sum होता है तो जैसे 3 plus 5 यह दोनों आपकी बिसम संख्याओं हैं इनका आइड करोगे तो 8 देखो यह आपका बिसम था तो इसका sum जब हम इनको आइड किये तो यह sum संख्या आ गई इसी तरह तीसरी प्रापरिटी से अगर तीन नमबर हो odd plus odd plus odd अगर तीन बिसम संख्याओं का हम आइड करेंगे तो हमको क्या निकल के आएगा odd नमबर निकल के आएगा आप देख सकते हो 3 plus 5 plus 7 तो यह क्या हैगा पां 3,8,7,15 तो देखो यह क्या है आपका odd नमबर है इसी तरह चौती प्रापरिटी है आपकी देखो यह सब आपको छोटे क्यूस्चन में भले लग रहे हैं बले बले क्यूस्चन आप देखो कि क्या होता है MCQ टाइप होता है वहां यह मैटर करता है कि आप कितने कम समय में अंसर निकाल लेते हैं जितने कम समय में अंसर निकालोगे उतना टाइम आप सेविंग कर पाओ अगले क्युस्चन कि लिए तो हाँ यही सब आपके काम आतेयं10 सब को अच्छे से समझिए अगर odd और even का multiply करोगे तो क्या निकल के आएगा प्रेक्टिकल करके भी देख सकते हो odd even का करेंगे तो even आएगा जैसे आपका 2 क्या है दो आपका even है और 3 odd है जब इनका का multiply करेंगे तो 6 आ रहा देखो even आ रहा है इसी तरह 6 नंबर एक और प्रापरटी अब even into even का करा के देखते हैं क्या आएगा इवेन into even करेंगे तो यह निकल के आएगा even आप देख सकते हो 2 into 4 करिए तो क्या हो रहा है इसी तरह 7 प्रापरटी है पावर के फार्म में दिया हो अगर कोई एक even number है उसके पावर आपका odd दिया हो इवेन के पावर odd हो तो आपका क्या निकल के आएगा यह हमेशा even ही होगा जैसे आप देख सकते हो कि 2 के पावर 3 तो यह निकल के आएगा आपका कितना 8 इसी तरह अगरी प्रापरटी अब odd के पावर even करते हैं जब odd के पावर even करेंगे तो क्या निकल के आएगा odd निकल के आएगा किसी का just opposite करते हैं 3 के power 2 करते हैं तो क्या निकल के आएगा 9 निकल के आएगा एक कुछ basic property थी जिसके बारे में मैंने discuss किया इसको अच्छे से समझना अगले lecture में इसके मैं बहुत सारे questions देके आऊंगा एक बार यह सब theory complete हो जाए देखो याज सबसे ज़्यादा theory number system में है इसलिए patience के साथ आप देखिए इसके 6 से 7 lecture होंगे नहीं तो आपका basic ही नहीं clear होगा तो आगे आपका आने वाले सारे chapter hard लगेंगे क्योंकि यह number system ही पूरे aptitude का basic है चलिए अब कुछ questions देख लेते हैं ताकि आपको idea आ जाए कि exam में कैसे आते हैं देखो यह question है क्या करा है consider the following statement जो अभी तक हमने discuss किया उसी पर question है all prime numbers are odd numbers कह रहा है कि क्या सभी prime numbers आपकी बिसम संख्याएं होती है दूसरा there are one of the five single digit prime numbers तो देखो आपको क्या करा है कि क्या single digit की five prime numbers है इस सब आपका बता पाऊगे जब आपको पता रहेगा अगला statement है there are infinitely many prime numbers अगला statement है a prime number है जो नदी two factors which are the above statement are true दो प्राइम नंबर के बारे में कुछ properties दी गई है और आप से पूछ रहा है कि इन चारों में कौन सा आपसन सही है तो चलिए एक एक करके हम चेक करते हैं तो आप देखी all prime numbers are odd numbers क्या क्या सभी prime number odd number होती है बिल्कुल नहीं आपने देखा होगा जो दो था वो आपका even था और prime भी था two जो था even भी था even and आपका क्या था prime भी था तो पहला statement क्या हुआ आपका पहला एक गलत हो गया दूसरा देखते हैं there are only five single digit prime number तो single digit के सारे prime number देखते हैं तो क्या है two है three है five है seven है और क्या है आपका two, three, five, seven बस इतना है nine तो आपका divide हो जाता इसलिए उनहीं आएगा तो देखो कितना आ रहा है आपका चार आ रहा है one, two, three, four और यहां दिया कितना है पांच तो मतलब यह भी statement गलत हो गया देखो यह मैं एकदम conceptual question उठा रहा हूँ यह सब आप कर दोगे बाकि सारा question आप एकदम इज़िक कर दे जाओगे अगला देखो इस statement क्या करा यह तो बिलकुल सही है ऐसा तो है नहीं कि एक ही होगा यह आपका infinite हो सकता है two, three, five, seven, eleven, thirteen, seventeen यह तो ऐसे अनन तक जितना नंबर होगा उतना प्राइम नंबर आएगा मतलब यह statement आपका सही है अगला statement आप प्राइम नंबर है जो नजी two factors यह भी बिलकुल सही है प्राइम नंबर की definition ही है one and number itself देखो question को मैं concept के थुरू कितना अच्छा आपको explain कर रहा हूँ आप concept पे भरुसा करके सारा lecture attend करी आपका exam निकल जाएगा तो भाई यह option को देख लेते हैं कौन सा सही है कौन सा गलत है पहला और चवथा पहला तो गलत है मतलब यह गलत हो गया दूसरा तीसरा चवथा यह भी गलत है दूसरा statement गलत है third option है third and fourth को क्या third और fourth यह आपका सही है second and fourth यह आपका गलत है तो देखो जब आपको basics पता रहेगा तभी आप ऐसे questions कर पाओगे और अभी competition इतना ज़्यादा है कि questions इसी फाम में frame हो रहे हैं तो चलिए अगला question देखते हैं देखो समय की कमी है इस दिए मैं आपको जल्दी जल्दी cover कर रहा हूँ क्योंकि आपको पता है कि दो महिने के अंदर exam सोने वाज़े हैं नहीं तो इसको मैं concept को और ज़्यादा time देखे आपको explain कर सकता हूँ लेकिन उसका कोई मतलब नहीं इतने ही time में अगर आप समझ जाओगे तो सब कुछ आपको आजाएगा देखो aptitude में जब तो खुद से नहीं practice करोगे आपका कुछ भी नहीं होने वाज़ा है तो चलिए इस statement को देखते हैं और क्या पूछ रहा है वो देखते हैं which statement is true about prime number prime number के बारे में common size statement true है वो आपको बताना है तो चलिए एक-एक करके शुरू करते है every prime number is odd यह तो अभी हमने यहाँ property देखा देखो even भी होती थी सेम आया है बदल के तो यह आपका क्या हुआ गलत हो गया 2 is the 1 जी even prime number तो देखो 2 is the 1 जी even क्या 2 इकलावता prime number है तो यह बिलकुल सही है फिर अगला there are infinitely many prime number यह भी सही है देखो यह हमने देखा देखो वही question है किवल पूछने का अंदाज बदल गया है जो भी exam से अगर आप previous year कर लोगे जो SSE या UPP पिछले 10 सालों से question पूछा गया है question करने का मतलब उसके logic को समझना यह नहीं कि आप question किये जा रहे हो logic को समझ के हर concept पे 10 से 15 question आप कर यह आप एकदम aptitude के master हो जाओगे आप देखो कोंस option सही है more than one of the above देखो इन तीनों में एक से ज़्यादा है तो मतलब ए आपसन सही होगा और ए आपका none of the above एक गलत है तो जो सही है उसको हम इस color से कर देते हैं जो आपका fourth option है यह सही है मतलब एक से ज़्यादा statement इसमें सही है दूसरा और तीसरा आपको यह समझ में आ गया होगा types आप number के बारे में जितने भी concept थे वो सब हमने discuss कर लिया है अब आपका काम है कि आप इसके related previous year में जितने भी question पूछे गये हैं सारे question को solve करिए अगर कुछ भी doubt है तो आप टेलिग्राम पे हमें question पोस्ट करिए उसका solution आपको जरूर मिलेगा या वीडियो के description में भी डाल सकते हैं और अगर आपको यह जो मैं यहां discuss किया हूँ इसका PDF चाहिए तो वीडियो के description में मैं link दे दे रहा हूँ टेलिग्राम का आप जाके टेलिग्राम चैनल को subscribe कर लेजिए जैसे ही मैं कोई भी notes उसमें डालूंगा या PDF तुरंत आपके पास notification आ जाएगी तो चलिए इसे के साथ आज का lecture समात करते हैं अगले lecture में हम लोग जो divisibility rules होते हैं कि कोई भी number 2, 3, 4 मतब इन सबसे divide है कि नहीं वो देखते ही आप कैसे बता दोगे वो सबके rules के बारे में study करेंगे तो इस channel को जादा से जादा लोगों तक layer करिए ताकि उन लोगों तक पहुंच पाए जो अच्छी education afford नहीं कर सकते क्योंकि हर कोई बाहर जाके preparation नहीं कर सकता जैसा कि आपको पता है बाहर रहने का cost, coaching की face यह सब बहुत ही जादा होती है इसलिए आपको जो content मैं provide कर रहा हूँ आप उस पर भरोसा रखके पूरा देखिए और previous year के आप question बनाए देखिए एक भी नहीं रुकेगा कोई भी content check करने का एक मात्र तरीका है उस जो भी teacher का आप follow कर रहे हो उसके lectures को देखिए, concept को अच्छे से समझेए, जितना उसने question कराया उसको समझ के करिए फिर उसके basis पर जाके previous year के question करिए खुद से अगर question 60% से ज़्यादा हो जा रहा है मतलब content आपको एकड़म perfect deliver हो रहा है और आपने अच्छे से content देखा होगा तो 100% question solve होंगे तो आप trust करके पूरे series को follow करिए मैं आने वाले कुछ महिनों में देखोगे आपको aptitude इस level का सिखाऊंगा कि कोई भी exam हो जहाँ प aptitude पूछा जा रहा हो आपका एक भी question नहीं रुकेगा तो चलिए इसे के साथ आज का lecture समाप्त करते है चैनल को अगर आप पहली बार आये हैं तो इसको जरूर सब्सक्राइब करें वेल आइकान को on करके रखिए ताकि जैसे ही मैं कोई वीडियो डालूँ आपको notification आ जाए तो चलिए वीडियो समाप्त करते हैं हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सेयर करें सब्सक्राइब करें वेल लाइक करें वीडियो देखने के लिए धन्यवाद थैंक यू